नमस्कार स्वाकत है आपका फुल एंड फाइनल में आज की ये बड़ी खबर है वार प्लान लीक हो गया है एक एक स्ट्राटेजी बाहर आ गई है सारी तस्वीरे खुल कर निकल कर आ रही है ये खबर हम आपको बताएंगे लेकिन पहले शुरुबात करें इस वक्की बड़ी बड़ी खबार पूरे डोनेस में एरेड एलर्ट डोनेस के कई इलाकों में जबर्दस बंबारी तीसरी बड़ी खबार युक्रेन का रूस पर बड़ा काउंटर अठाक युक्रेन ने रूस के तेरा मिजाइल सिस्टेम उड़ा दिये ग्राइड यूनिट्स जिसे बताए जा रहा है बहुत बड़ा काउंटर अठाक चौथी बड़ी खबर कुछी हफ्तों में युक्रेन करेगा बड़े काउंटर अठाक अमेरिका के विदेश मंत्री एंटिनी ब्लिंकिन का दावा पांचवी बड़ी खबर सीधे ब्रेक करिए रूस के बाद पश्चिमी देशों के निशाने पर होगा चीन रूस के विदेश मंत्री लैवरॉव ने किया दावा चटी बड़ी खबर जैपरेजिया में रूस ने तेज की शेलिंग 24 गंटे में जैपरेजिया में सौसर जादा अठाक साथ भी बड़ी खबर पेंशन रिफॉर्म्स के खिलाफ फ्रांस में गदिरोध बरकरार हज़ारों लोग फिर से सरकार के खिलाफ सड़कों पर उत्रे तस्विरे देखिए पेंशन रिफॉर्म्स के खिलाफ फ्रांस की सड़कों पर प्रदरशन फुल फ्रेम पे शौट जिकाई है ज़रा ये फ्रांस की सड़कों का हाल है देखे किस तरीके जिवाहां पर तनाव है इस सब के बीच में एक और बड़ी ख़बर सीधा है अगली बड़ी ख़बर जो आपको दिखा रहा हूं प्रदर्शनकारियों ने मैकरॉं के प्रसंदीदा रेस्टरॉंट में लगाई आग बेक ब्रेक करें मैकरॉं से जबरदस नराज़गी फ्रांस में पेंचन पन्राए कानून को लेकर लगातार विरोध जारी जो उनके फेवरेट रेस्टरॉं में आग लगाने की कोशिश की गई ये देखिए हमाब सीधे आईए आठो ब्रेकिंग मैं आपको दिखाता हूं उसके बाद हमारे खास वेमान इस वक्त हमारे साथ है पहली बड़ी खबर जो मैं आपको दिखा रहा हूं ये देखिए इस वक्त की पहली बड़ी खबर केर्सओन में रूस की जबरदस बंबारी आ रही है जानकारी ये आ रही है कि सूमी में भी अटाक किया गया है और स्लोवियांक्स में रूस का बड़ा मिजाइल अटाक है डोनिस के कई लाकों में जबरदस बंबारी है वहाँ पर एरेड इलर्ट चल रहा है तीसरी बड़ी खबर यूक्रेन का रूस पर बड़ा काउंटर अटाक तेरा ग्रैड यूनिट्स कई यूएबी उडाने का इन्होंने दावा किया है अमेरिका की विदेश मंतरी अंटरी बलिंकिन का दावा अगले कुछ हफ्तों में बहुत बड़ा काउंटर अटाक करेगा यूक्रेन फिर बड़ी खबर है रूस के बाद पश्चमी देशों के निशाने पर होगा चीन ये विदेश मंतरी रश्चा सरकी लेवराव ने का है 24 गंटे में जपरेजिया में सौस से जादा अटाक ये इन्फरमेशन आ रही है जपरेजिया में रूस ने तेज किये है बंबारी पेंशन रिफॉर्म्स के खिलाफ प्रांस में गद्रोध बरकरार है दोनों खबरे उसकी है इसकी डीटेल में आपको दिखाओंगा सीधे चलिए इस वक्त हमारे खास मेंमान हमारे सामने आपकी स्क्रीम पर यहां पर दिखाई दे रहे हैं इस वक्त जो हमारे खास मेंमाने सबसे पहले आपको दिखाई दे रहे हैं Ambassador Deepakura sir, thank you very much sir मैं आपके पीछे फ्लार्स नहीं बल्कि कोरोना का बुक्य देख रहा हूं और मेरे साथ दिखाई दे रहे हैं जनल शंकर प्रसाद सार सर भी मिस्ट यू लॉट थैंक यू सो मच पर वाइंग ताइम सार और मेरे साथ आपको दिखाई दे रहे हैं कर्मदोर जीजे सिंग साहर और सल्यूट इम और इस फादर इंद पिक्चर ताइस आपको बड़ी खबर लांसेट ड्रोन से उक्रीनी टैंक पर बड़ा ठाक ब्रेक करें सवक्की बड़ी खबर राहूल रूस युक्रेन के खिलाफ इस्तमाल कर रहा है युक्रेन के सौस से जादा आर्टलरी को किया नष्ट अम्मिन सब करेगा यह देखे अब आप लांसेट ड्रोन से यह अटाक किया गया उसकी तस्वीरे में आपको दिखा रहा हूँ यह देखे अब आप इसके बगल में प्लीज बेकिंग ज़रूर रखिएगा सीधे आईए बड़ी ख़बर में आपको दिखा रहा हूँ युक्रेनी फोर्सेस का रूसी पोजिशन्स पर बड़ा हमला दिखा यह दरा विज्वल्स बहुत जबर्दस अटाक किया है रश्यान वन फिफ्टी टू एमेम फील्ड गन को किया तबाह यह देखिए बाह खेरसौन इलाके में रूस ने इस गन्स पर किये थे हमले मैं चाहूंगा राहूल यह दोनों ब्रेकिंग दोनों शॉट जिखाई है ज़रा यह दोनों ब्रेकिंग दोनों शॉट देखे किस तरीके से अटाक किया गया है और यह तस्वीरे आपके सामने आ रही है सब के बीच में एक और बड़ी कबर सीधे आईए अब दीविका में युक्रेइन का ड्रोन से अटाक ब्रेक करें विजूल ज़रा युक्रेइन के ड्रोन अटाक में रूस के टैंक तबाह हो गए दिखाईए ज़रा विजूल्स राहूल अब दीविका में रूसी सेना के स्ट्रॉम जी यूनिट की होगी तहना थी अब दीविका डोनिस्क फ्रेंट लाइन पर स्ट्रॉम जी की तहना थी ये देखिए अब आप फुल फ्रेंट पे शॉट दिखाईए ये देखिए ज़रा तस्वीरें अब दीविका में युक्रेइन का ड्रोन से बड़ा अटाक है ये देखिए ज़रा युक्रेइन के ड्रोन अटाक में रूसी टैंक तबाह हो गए अब दीविका में रूसी सेना के स्ट्रॉम जी यूनिट की होगी देनाधी इस सब के बीच पे एक बड़ी खबर आ रही है हमारे जितने भी दर्शक है वार प्लान लीक ये खबर मैं आपको दिखाने जाना हूँ लेकिन अब दीविका में जो आक्शन था वो आपने देखा लेकिन अब दीविका से इस वक्की सबसे बड़ी खबर सिर्फ ब्रेकिंग यूक्रेनी वार फ्रंट अब दीविका से सबसे बड़ी खबर ब्रेक करिये अब्दीविका में रूस ने गवाए चार हजार सैनिक एक हफ़ते में चार हजार रूसी सैनिक मारे गए ISW ने अब्दीविका को लेकर किया बड़ा दावा नाउ इड़ विजुल्स राहूल 50-50 यूक्रेन वार फ्रंट से बड़ी ख़बर आ रही है 50-50 पे रखेगा अब्दीविका से बड़ी ख़बर आ रही है अब्दीविका में रूस ने गवाए करीब 4,000 सैनिक एक हफ़ते में 4,000 रूसी सैनिकों के मारे जाने का दावा आइस जबलू ने अब्दीविका को लेकर किया बड़ा दावा मेरे सबी मेहमानों से मैं रिक्वेस्ट करूँगा सर बहुत शाप रियाक्शन रखेगा क्योंकि मैं आपके पास बहुत सारे सवाल ले कराऊंगा सबसे पहले मैं सीधे चलूँगा शंकर प्रसाद सर के साथ ये दोनों ब्रेकिंग दोनों शॉट निकाई है बैसर एक हफते में रश्या के 4,000 सेरिकों की मारे जाने का दावा खाली अवदी विका में आईस जबनू ने ये कहा है मुझे यकीन नहीं है क्या आपको यकीन है यकीन करना बड़ा कटिन है देखें, चार हजार मारे गए या चार सो मारे गए तो गिन्ना और नौप इसकी खबर आएगी, बालों नीच चलाएगा, क्या सच है, देकिन सच ये है, कि दोनों तरफ से धना धन कैजुल्टीद हो रही है, दोनों तरफ से रश्या की अगर कैजुल्टी हो रही है, तो इस पिले एक साथ से कह रहे है, कि मीडिया की वार चल रही है, मीडिया इसको खबरें देता है, अब कितने मर गए तो इसकी आप पुष्टी नहीं कर पा रहे है, तो हम कैसे पुष्टी करेंगे, लेकिन हाँ ये ज़रूर मानता हूँ मैं, कि रश्या का नुक्सान हो रहा है, इसमें कोई दो शक नहीं हो सकते, युक्रेयन का नुक्सान उसे दस गुना जादा हो रहा है, अगर रश्या के चार चार सो या चार दार मारे गए, तो उसको कम असकम दुगना तो करी दीजे, उते तो युक्रेयन के मारे गए होंगे, लेकिन एक बात समझने कि जो है, मैं लीक हो है, उसके मुताबिक किस तरह से युक्रेयन तैयारी कर रहा है, युक्रेयन के स्क्रिमिया पर वाकई में अटेक करेगा, अगली ख़बर भी मैं दिखा रहा हूँ, उस पर भी मिर्वजी आपका रियाक्शन चाहिए, सर रसीदे आईए हैं, अब जो अगली दो खब विज्वल्स के साथ दिखाईए जरा, सरगई शोईगू ने डिफेंस कंपनियों से लिए जानकारी, दिखाईए जरा, रूस के डिफेंस प्रड़क्शन बढ़ाने और अपग्रेडेशन पर जोर, यह जो तस्वीर है आप देख रहे हैं, यह देखिए, यह ब्रैडली जो है, उनका रश्यन आल्टरेट है, वो दिखाई दे रहा है, और लंबे युद की धैयारी में यह किस तरीके से रूस दिखाई दे रहा है, यह देखिए, सरगी शोईगू जो है, वो वहाँ पर ब्र ब्रैडली जो अमेरिका के ब्रैडली जो आ रहे हैं, उनको काउंटर करने के लिए, इन्फेंट्री वेकल्स का यहाँ पर यह निरिक्षन करने पहुचे हैं, किस तरीके से तैयारी चल रहे हैं, यह देखिए बाप, खुद गाडी के अंदर बैठे हैं, सरगी शोईगू, रश्या के डिफेंस मिनिस्टर, यानि की रश्या तैयारी कर रहा है उन टैंक्स की जो की पश्चमी देशों से आ रहे हैं, क्या यह समझा जाएं, सीधे आईए राहूल इसके की ग्राफिक्स के पास, और मैं चाहूंगा, इसमें जरा विश्वल्स भी चलाईएगा, ब्रे प्रिस की जाच की है, फिर शोईगू, रूस के निजिनी, नोवग्रोट सिटी में डिफेंस कंपनियों पे पहुचे, शोईगू ने प्रोडक्शन, फैसिलिटी और असेम्बली लाइन्स का जाइजा लिया है, मंत्री ने आमड परसनल के लिए चलाई जा रहा है, वरक्श का वीडियो आया सामने, दिखाईए जरा विश्वल्स, विश्वल्स के साथ ब्रेकिंग, यह देखे, आम्मिन सब करेएगा प्लीज, रूसी सेनिक कर रहे है, रियल वार ब्रेंग, ट्रेनिंग, ट्रेनिंग के दोरान हेवी वेपन के इस्तमाल, इस वीडियो को फिर से प् दोनों ब्रेकिंग, दोनों शॉर्ट जिकाई है, यह देखे, एक तरफ सरगेई शोईगू निरिक्षड कर रहे है, दूसी तरफ रश्या की ट्रेनिंग चल रही है, और यकीन मानिये जो तीसरी खबर मैं आपको दिखाने वाला हूँ, आपके पैरों तले जमीन निकल युक्रेन के खिलाफ सोवियत जमाने के बम से हमले की तैयारी, इंडस्ट्रियल और पोर्ट इंफ्रा को उड़ा सकते हैं यह हेवी बम, रिहाईशी इलाकों में भी इन बमों से तबाही मचाने की तैयारी, यह उस बॉम के स्टिल्स हैं, पंदरा सो से तीन हजार किलो और भी निरिक्षण किया सरगेई शोहिकु ने, राहूल यह तीनों ब्रेकिंग, तीनों शॉट दिखाईए प्लीज, यह तीनों ब्रेकिंग, तीनों शॉट दिखाईए, सीधे में चलूँगा यहाँ पर, सीधे में चलूँगा शंगर प्रसाद सार के पास, शंगर प्रसाद सार सरगेशोईगू डिफेंस प्रिपेड़नेस को देख रहे हैं और जहां पर मैं देख रहा हूं उसमें इंफेंट्री वेहिकल्स का निरिक्षण क्या जा रहा है मैं एक बहुत ही आमेच्चे और हूँ मुझे लगता है कि शायद वो ब्रैडली की तैयरी है टैंक्स की तैयरी दूसरी खबर में हम जो विश्वल्स दिखा रहे हैं प्लीज लखिया आई है रहो वो विश्वल्स है किस तरीके से उनकी जो इन्फेंट्री यूनिट है वो तै कि यारी दिखाई देरिये in terms of their planning and strategy, long term ये short term? जो चीज आपने भी व्याक्षिया की, जो चीज आपने भी बताई कि ये infantry combat vehicles की तैयारी हो रही है और ये heavy bombs गिराए जा रहे है, incidentally जो bomb गिराए जा रहे है, इनकी जो range है, वो आपने बता दी लेका इनका जो killing area है, killing area माने की कहाँ पर इसका effect होगा, that is something like 3,000 square kilometers, एक bomb गिरेगा जो 3,000 square kilometers पर, जो चीज भी होगी, उसका बिल्कुछ सत्य नाज़, वो धूल बन जाएगी, मट्टी बन जाएगी, खास्तोर से buildings का, जब इस तरह की तैयारी होती है, जैसे कि infantry combat vehicles है, इसके माने यह है कि infantry को इसके अंदर बिठाके objective तक ले जाया जाएगा, जिससे कि small arms fire से उसकी बचत हो सके, उसकी safety हो सके, और उसकी attack करने की काभलियत रखता हूँ समय, जबकि objective को artillery से neutralize कर दिया गयो, बाराल, this is the cyclist, this is the teaching, अभी किस तरह से इस्तमाल करेंगे, कैसे इस्तमाल करेंगे, यह तो कहना कटन है, यह बात जरूरी मानता हूँ मैं आपकी, कि बड़ी long term planning हो रही है, they are now going into ICVs, they are going into training infantry for assault, they are also using heavy weapons to cause destruction onto the fortifications, जो की बने हुचा है, defense के fortifications हो, यह civil fortifications हो, उनको नश्ट करने की भी तैयारी हो रही है, so it's a combination of an attack, it's a combination of a fire assault, so fire assault एक तरफ जा रहा है, infantryk attack होने की दूसरी तरफ से इसकी एक तैयारी से दिख रही है, होता है, कहीं और होता है, नहीं होता है, इसको हम नहीं कह सकते, तेकर this is a typical preparation for an infantry attack preceded by an artillery heavy fire. Point taken sir, लेकिन इस सब के बीच में बड़ी ख़बर में, दीपक बोरा सर के पास आराओं सीधे आईए, रूस की मुश्किले बढ़ाने के लिए तैयार strong brigade break करें, with the visuals राहू, युक्रेन की strong brigade युद में शामिल होने के लिए तैयार, ये देखिये बाब, 40,000 strong brigade, रूस के खिलाब मोर्चे में होगी तैनात, रूसी सेने को पर खात लगा कर हमले की ले रहा है, training, ये आपके सामने आज इस चैनल पे एक बहुत बड़ा खुलासा है, लेफ्ट साइड में आप जो visuals देख रहे हैं अभी, ये युक्रेन की training के हैं, और ये साफ दिख रहा है कि ये लंबी तैयारी करने जा रहे हैं, ध्यान से देखिए, और राइट साइड में, जो कि विदन फ्यू सेकंड आपके सामने visuals आएंगे, there it goes, excellent work PCR, राइट साइड के visuals हैं, रश्या के, लेफ्ट साइड के visuals हैं, युक्रेन के, ये देखिए, रश्या और युक्रेन, युद की तैयारी चल रहे हैं, कर रहे हैं, इसका मतलब, the war is going to go on, ये युद लंबा खिचेगा, ये देखिए तस्वीरे अब आप, लेफ्ट में आप देख रहे हैं, वो है युक्रेन की प्रिपरेशन, राइट में हैं रश्या की प्रिपरेशन, ये है युद की तैयारी, इस सब के बीच में एक और बड़ी ख़बर सीदे आईए, रूस के खिलाफ चैलेंजर टू टैंक का इस्तमाल की तैयारी, ये देखिए बाब, विज्वल जिखाईए, ब्रिटन में ट्रेनिंग लेकर लॉटे युक्रेन के टैंकर्स, ये देखिए बाब, ब्रिटन में चैलेंजर टू की ट्रेनिंग दी गई, इस सब के बीच में तीसरी बड़ी ख़बर राहूल, दिखाईए ज़रा, रूस पार बड़े हमले की तैयारी में युक्रेन, ब्रेक करें इस ख़बर को, विद द विश्वल्स, बड़े हमले से पहले 50-50, रूसी सेना को ठकाने का प्लान, पश्चिमी मदद से बड़े काउंटर अटाक करेगा युक्रेन, राहूल इसके की ग्राफिक्स पर आईए, और पिर तीन ब्रेकिंग तीन शॉट्स लेंगे, सीधे आईए, ये देखिए, युक्रेन की जो तैयारी है, काउंटर अटाक की तैयारी, सही वक्त आते ही रूस पर काउंटर अटाक की तैयारी में युक्रेन, ये जानकारी आ रही है, सही मौसम के इंतजार और दुश्वन को ठका कर वार के फॉर्मूले पर युक्रेन, युद में युक्रेन कई नई टुक्री जिन में इसे प्रतेक में कई हजार सैनिक शामिल होंगे मैं चाहूँगा इसके बंगल में ब्रेकिंग और शॉट जरूर दिखाए राहूँ वेस्ट से मिले टैंक, मिलिटरी वेकल और कई एक्रिप्मेंट भी फ्रेंट लाइन पर होंगे माई जून में रूस युक्रेन के बीच निननाइट जंग के बाद युद खत्म युक्रेन ये कह रहा है युक्रेनी डिफेंस का ये कहना है तीनों ब्रेकिंग, तीनों शॉट लेकर आईए दीपक वोरा सर के पास आऊँगा, दीपक सर काश, युद जो है वो सोशल मीडिया पर लड़ा जाता काश, युद, ड्रॉइंग बोर्ट पर बनाया जाता लेकिन अफसोस, ये सारे फैक्स जो बदा रहे है ये बड़े हैरान करने वाले है अब मेरा सवाल ये है, तैयारी के विश्वल्स जूटे नहीं है, वो सच है लेकिन जो ये क्लेम कर रहे हैं, आप इसको कैसे देख रहे हैं करश की चंत्र मां ब्लू चीज का बना होता Thank you very much, बगत अचा लगывать काता है जाब आपसे सीखताँ गयां General Sahab, Commodore Sahab, always a pleasure to be with you, Mr. Chad fic it's a learning experience, thank you so much ये जो situation है, hope on the ground General Sahab से पेजतर रहे सटाब you he is an씨 pra track, cold and outstanding son of India and big soldier मैं तोड़ा अगर और अभी आपको कॉमेंडर साफ बताएंगे कि सरसों का खरसों परसों होगा यहां कल वो हम सब जाएंगे लेकिन अगर आप इजाज़ते हैं सब्सक्राइब इस समय हम लोग जो देख रहे हैं और आप देखें मेरे पीछे वाइरस मैंने लगा रहे हैं क् इसका एक फाइदा हुए है सभी यूरोपियन लीडर्स को या वो सब तोड़ लगा के चीन जा रहे हैं कि चाचा जी माफ कर दो हमसे गलती होगी पेशन्ट योरॉप इस हर्टिंग डॉक्टर अमेरिका प्रिस्क्राइब करता है और हत्यार रश्या बैठके मुस्कुरा र हमने अमेरिका के पेकावे में आगे तेरे को गाली दे दी तू तो भगवान है तू तो हमारी कांट्री में इन्वेस्मेंट करेगा सब ठीक हो जाएगी एवरीबोडी इस बेनेफिटिंग फ्रॉम्ट यूक्रेन के अतिरे और ये मैकरॉन आपने उसका रेस्टरंटी जला होगा. So everything that we are seeing today on the ground, whatever the reality, the real truth is sir, इसका कोई अंत नहीं है. सब अपना उलूसी दा करें है. मैं आपसे इस सबाल पूचूँगा. मैकरॉक के अपने घर में आग लगी है. वो गए है चीन, यूक्रेन के आग बुजाने. ये बड़ी इंटरस्टिंग बात है. मैं आपसे पूचूँगा ये सबाल. लेकिन इससे पहले एक बड़ी ख़बर यहाँ पर. यूक्रेनी MLRS क रूसी पोजेशन्स पर अटाइक दिखाई है जरा विजूल्स प्ले उन करिये. यूक्रेनी रूसी फ्रेंट लाइन पर किया जबर्दा सम्ला विजूल दिखाई है राहूल. बेलारूस के बॉलंटियर काश्टूश, कोलोनोट्सकी, कालिनोट्सकी रेजिमेंट में शामि विजूल देखे है बाफ जरा, कितना जबर्दा सम्ला हुआ है. मार्च 2022 में रूस के किलाव रेजिमेंट का गटन हुआ था. ये देखे किस तरीके से अटाक किया गया है. लेकिन इस सब के बीच में. सीध आईए बड़ी खबर पर राहू. अगली खबर, फाइनली, वार प्लान लीक. युएस नेटो का, युएस नेटो का, रूस-उक्रेन सीक्रेट वार प्लान लीक हो गया है. ब्रेक करें. उक्रेन वार प्लान के दोक्युमेंट लीक की जांच कर राहे पेंटेगन, वार प्लान के सीनियर अधिकारियों ने नियॉक टाइम्स को दी जानकारी. डॉक्युमेंट के साथ 6-4 के बाद ट्विटर टेलिग्राम पर लीक हो गया है. मैं चाहूंगा ज़रा बगल मेस के ब्रेकिंग और शॉट जिगाई राहू. सीधे बड़ी खबर है ये. युक्र टेलिग्राम पर लीक युएस नेटो के सीक्रिट वार प्लान. बाइडन प्रशासन के सीनियर अधिकारियों ने नियॉक टाइम्स को दी जानकारी. राहूल संबाफो तो हमारी ब्रैंडिंग वॉल भी पीछे ले आई है आप. यहाँ पर रूस के खिलाफ सूनी ओजित हमल हो सकता है. लीक डॉक्यूमेंट के फैक्ट को बदल कर सोशल मीडिया पर पोस्ट किया गया है. डॉक्यूमेंट के साथ जिस तरह से छेडशाड हुई है. उससे लीक की सुई मॉसको की तरफ है. यूएस बोल रहा है. नियॉक टाइम्स की रिपोर्ट है. सीधे राहूल. इ देरे लिए तो समच से परे है कि वार प्लान लीक हो रहा है. और वो बुलते है रूस ने कर दिया है. मतलँ वार प्लान कोई ऐसा था कि जिसमें इस लोग सामने मुंभली बनाने की दे रहे थे? वो हो सकता की पीड्रा मंगवाया हो और जो वार प्लान के का승़ा है उसमें इनके पास आगया हो, उन्होंने लीग कर दिया, यह साइकोलोजिकल वारफेर है, डोंट बलीव वर्ड़ वर्ड टॉप इस, यह कौन सा जंग है जिसमें हम कहते हैं भी दुष्मन, देख ले हमारे यह प्लान्स है, हम यह करने वाले हैं, और दुष्मन कहा था आजा टाइकर मैं तेरे को महा तेरा मुकाबला करूगा, यह कभी भी मैंने नहीं देखा, दिप्लोमसी में है, वोड़ टाइम है, कि कोई इस तरह से पुब्लिकली चाप देता है, सोचल मीडिया जेतना मरजी पारफूल हो, लेकिन किसी की दिमाग में अभी गुसने कि उसकी ताकत नहीं है, artificial intelligence is no substitute for natural stupidity, media वालों को यह बता दे, क्या बात कही है आपने सर, लेकिन मैं आपका एक बात बोलूँगा, they say, once an army man, always an army man, but once an anchor is always an anchor, the way you're changing your background, you're giving me a fight, anyway, there you go, okay, को बड़ी खाबार, रूस का युक्रेइन की रिहाईशी बिलिंग पर हमला दिखाएए जरा विजूल, ब्रेक करें, रूसी हमले में युक्रेइन के अवासिये बिलिंग में लगी आग, विजूल दिखाएए, बड़े हैरान करने वाले विजूल्स है, they are very disturbing विजूल्स, बिलिंग में युक्र 47 माइन क्रेरिंग वेकल्स का इस्तवाल, यह देखिया बाप, आगे बढ़कर रूसी ठिकानों को टार्गेट कर रही है, युक्रेइनी फॉज, यह देखिये तस्वीर है बाप, वार जोन में, क्या कुछ हो रहा है, यह देखिया बाप, इस सब के बीच में सीधर आईए ब वेलकम टू नेटो, फिनलिन ने, जो कि हमारी टीम ने मोजाग कर दिया, उसके लिए मैं माफी जाओंगा, बर्फ के बीच फिनलिन आर्मी की बड़ी तैयारी, वैसे फिनलिन की टोटल आर्मी उत्ती होगी जित्ती भारत की एक यूनिट, सच बता रहा हूं मैं आपको, ल विरोपिय पार्टनर्स ने उक्रेइन पर विरोध जटाया, विरोधी खेमे ने कहा, युद के बीच सदे सदा की बात नहीं हो सकती, उक्रेइन पर दो गुटों में बटे नेटो देशों की विदेश मंत्री, सीधे आईए फ्लो ग्राफिक्स बार, बड़ी ख़बर रहू फ्लो ग्राफिक्स दिखाईए, इसके बाद दोनो ब्रेकिंग, दोनो शॉट्स नेंगे रहूल, सीधे आईए, ये जो मैं जानकारी दिखा रहा हूँ, आपको पीछे जारा स्काय ले आईए रहूल, युक्रेइन पर नेटो रोड मैप का विरोध ये जानकारी आ रही है, सीधे आईए रहूल, दोनो ब्रेकिंग, दोनो शॉट, कॉमडोर जीजे सिंग सर के पास लोगा, सर आपको इंतजार कराने के लिए माफी, लेकिन नाव नेक्स्ट फ्यू मिनिट्स इस ओल यॉज, सर, नेटों की सदस्तता नहीं देंगे उक्रेइन को, क्या ये बहुत पीनियन होता है, वो तो इस फॉरिंट में हो जाता है, मगर जो मैं ब्यूटी, यूरोपियन और नेटों में देखता हूँ, के वो ऐसे डिफरेंसे को, जैसे भी हो, मेरे सयोगी राहुल जो है, वो पूरा इलर्ट है, उन्होंने का कि मैंने फिनलेंड बोल दिया, I mean Ukraine, I stand corrected, प्लीज, बहुत साथ, अब वो रिजॉल्व कर लेते हैं, अभी यूक्रेइन के ऊपर पहले भी मैंने देखा है, कि ये देश बटे हुए थे, कुछ कह रहे थे, कि उसको नेटो में मिलाया जाए, ना मिलाया जाए, मगर जबकी वर चली हुए है, तो इस ऐसी हालत के अंदर उसको नेटो के अंदर शामल करना, वो भी उसको ठीक नहीं समझते होंगे, मगर मैं आपको एक जी बताना चाहता हूँ, आप जैसे भी इसको समझिए, मैं इस वर को पिछले 13 मिने फैबरी लास्ट यर से बहुत क्लूजली मॉनिटर कर रहा हूँ, अभी रश्या को हम देख रहे हैं, पहले उसके धमकी दीखे, फिनलंड अगर आ गया, नाटो के अंदर तो वो उसके जो नतीजे होंगे, बहुत ही डंकर होंगे, मगर हम देख रहे हैं कि नाटो में आ चुका फिनलंड, तो ऐसी जो बाते हैं, ये जो मैं समझता हूँ कि रश्या की खुखला पन दिखाती है, सर मुझे एक ख़बर का मतलब बताईएगा, आप जो कह रहे हैं, अब उसके बाद मैं आपको एक ख़बर बता रहा हूँ, सीधे आईए राहूल, MPT, Air Defense System, SAMP, NATO Joint Aviation Command ने की, Air Defense System की तेनाती, ये बड़ी खबर है, राहूल, विद द विजुल्स नाओ, सीधे आईए, बड़ी खबर मैं आपको दिखा रहा हूँ, नेटो के Eastern Front पर हलचल बढ़ गई है, नेटो ने Slovakia में तेनात किया, Air Defense System, मैं सीधे आउंगा, कॉमडोर जी जी सिंग सार के साथ, ब्रेकिंग और शॉट्स, सार, नेटो ने Eastern Front पर Air Defense System में लगाया है, इसका मतलब क्या है, आर दे एक्स्पेक्टिंग सम्धिंग रॉश्या, दिखें, ये जो Air Defense System है, उनों ने अपने एलेक्ट्रोनिक सर्विलेंस को बढ़ा दिया, क्योंकि अगर Eastern, उनका देखा जाए जो बॉडर है, तो वहां पे पहले बात जैसे चल रही थी कि वो कभी भी नुक्लियर पावर को यूज़ कर सकते हैं, तो उसके उपर कड़ी नजर रखने के लिए ऐसे जो Surveillance System है, उनको एक्टिवेट करते हैं, मगर मैं तो ये कहूँगा कि नैटो आप भी बताते हैं, आप भी चैनल के ऊपर ही आपके प्रोग्राम में में देखता हूँ कि यूकरेन के बहुत काउंटर हैवी होते हैं, और मैं पिछले कई महिनों से कह रहा हूँ कि जब ये मौसम बदलेगा, स्प्रिंग सीजन जिसे कहते हैं अभी आ रहा है, तो उसके जितने उसे आपने बेजे हुए हैं, पॉइंट एकिन सर, मैं आपको जोड़ा सर रोकूंगा सर, लेकिन इस वक्त एक बड़ी ख़बर आ रही है मेरे पास, सीधे आईये राहूल, बड़ी ख़बर पर, शी जिन पिंग की रूस युकरेन से शांती की अपील ब्रेक करें, जिन पिंग ने कहा, शांती वारता जल से जल शुरू होनी चाहिए, विद विजुल्स, रूस युकरेन की सुरक्षा चिंताओं पर विचार किया जाना चाहिए, शी जिन पिंग की बात हो रही है, दिखाईए ज़रा, सीधे बिग बॉल पर आईये राहूल, इसके बिग ब जिन पिंग ने कहा, शी जिन पिंग ने कहा, शी जिन पिंग ने तटस्त दिखाते हुए, रूस को राजना एक समर्थन दिया है, ये कहा है उन्होंने, चीन ने फरवरी 2022 के हमले के लिए रूसी तरकों का सपोर्ट किया है, सीधे आईये, बड़ी ख़बर में आपको एक औ जिन पिंग ने कहा, शी जिन पिंग ने कहा, तीन दिन की यात्रा पर बेजिंग गए, मैकरों की जिन पिंग से मुलाकात, राउल इसके कीक के बगल में ब्रेकिंग और शॉट दिखाईएगा, मैं सीधे आउंगा, आप ये बड़ी ख़बर में आपको दिखा रहा हूँ, जिन दिन की यात्रा पर बेजिंग गए मैकरों की जिन पिंग से मुलाकात, इम्मैनुवल मैकरों जंग खत्म करने के लिए पूतिन को समझाए, आप रूस यूकरेन के उस समझौते के लिए साथ ला सकते हैं, शी जिन पिंग कोशिश जारी है, ये उन्होंने कहा है, फिर इस सब के बीच में, चीन अपनी तरफ से इस पर काम कर रहा है, इस सब के बीच में राउल, सीधा आए, अगली खबर पर यही वाल रखेगा, बड़ी खबर पर, फ्रांस में प्रदर्शन के दौरान पुलिस की बरबरता, दिखाए ज़रा विज्वल्स, पुलिस ने इस सब के बीच में एक और बड़ी कबर, पैरिस में अमेरिकी कमपनी के आफिस पर हमला, अमेरिकी इंवेस्मेंट फिर्म ब्लाक रॉक के आफिस पर हमला हुआ है, यह देखिया बाब, प्रदर्शन कारी उने भारी आगजनी और तोड़ फोड़ किये, प्रदर्शन कारी अमेरिकी के दबाब में कर रही है, मैक्रो सर का ये काम, सीरे चलूँगा, मैंसर दीपक वो ना सर के पास, दीपक सर, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, I'm completely, completely out of answers, अपने घर में आग लगी है, भाईसाब दुनिया की समस्या समझा रहे है, सुल जा रहे है, और पब्लिक को आगे कहते हैं, जी मैं युक्रेइन की बात कर रहा है, और पिंग-पॉंग ने बोला है, मैं कुछ ना कुछ करूंगा, युरोपिन यूनियन की प्रेजिटन जो कही लिए, पिंग-पॉंग चोर है, टाकू है, पदमाश है, वह क्रिमिनल है, उसके सामने गुटने टेक दिये, सर ये आप ये कहना जाते हैं, ये डिप्लॉमसी टेलिफोन हो गई है, कि आदमी बोलता क्या है, सोचता क्या है, करता क्या है, कुछ समझ में नहीं नहीं आता, एक्सेप्ट इंडियन डिप्लॉमसी, we say what we mean, we mean what we say, I salute you for this, always, I always do, anyway, एक और बड़ी कहबर, तीन बड़ी कहबर, युक्रीनी सेना कर रूसी फॉज पर जबर्दर समला, दिखाए ज़रा विज्वल्स, चेक रिपॉब्लिक से मिले, वैंपायर M.L.R.S का इस्तमाल, विज्वल्स के साथ, हाली में युक्रीन को मिले हैं, वैंपायर 4D रॉकेट लाउंचिंग सिस्टम, विद विज्वल्स राहू, यह देखिया बाब, इस सब के बीच में एक और बड़ी कबर सीधा आई है, रूसी फॉज्वल्स ने मल्टिबल रॉकेट लाउंचर से किया हमला, दिखाईए ज़रा विज्वल्स, युक्रेन के कई सेने ठिकाने तहस्नेस कर दिया, दिखाईए ज़रा विज्वल्स, फ्रंट लाइन पर रूसी सेना की लगातार गोली बारी, इस सब के बीच में एक और बड़ी कपर सीधा आई है, रूस से युद के बीच उक्रेन की विद्वन से क्वाड डिल दिखाईए ज़रा विज्वल्स रहा हूँ, उक्रेन ने जपॉरेज्जिया में वैस्स से मिले टैंक के साथ की ड्रिल, यह देखे अब आब, यह उस ड्रिल के विडियोज है, इस सब के बीच में सीधे राहूल ज़रा ब्रैंडिंग वाल चेंज करिए, आज एक बड़ी ख़बर में दिखा रहा हूँ, इस्रेल वाली ख़बर पर राहूल सीधे, लेट स्किब इस आप वन, इस्रेल लाएगा वर्ल्ड वार, यह बहुत बड़ा सवाल है, यह बहुत बड़ा सवाल मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ, इस्रेल, क्या इस्रेल लाएगा वर्ल्ड वार, सीधे आईए, इस्राइल और एरान के बीच भारी तनाव इस वक्की बड़ी ख़बर ब्रेक करें विज्योल्स के साथ इस्राइल ने कर ली है इरान पर हमले की तैयारी अमेरिका के सुनने के लिए भी तैयार नहीं है इस्राइल इस्राइली एरफोस ने कहा बगएर अमेरिकी मदद के भी करेंगे हमला ये बड़ी खबर इसरेल ने एरान को लेकर का है सीधा आईए इसरेल वर्सिस एरान वार का फाइनल प्लान ध्यान से देखे इरान पर हमले के लिए तैयार है इसरेल इस वक की बड़ी खबर प्ले आउन करे राहूल इसरेली एरफोस चीफ हिराजी हालेवी का ये एलान है अमेरिकी मदद की इसरेल को परवा नहीं हालेवी निका है इसरेल अकेले एरान को न्यूगलिय वेवन बनाने से रोक सकता है इसरेल हजारों किलोमेटर दूर आपरेशन को अंजाम दे सकता है इसरेल किसी भी टार्गेट को दूर से निशाना बनाने में सक्षम है इस सब के बीच में एक और बड़ी कबर सीधे ब्रेक करिए हमास से निपटने में जुटा इसरेल का आईरन डूम दिखाईए जरा विज्वल्स के साथ इसरेली शॉर्ट रेंज एर डिफिन्स सिस्टम है आईरन डूम ये देखिया अंगाइडिड रॉकेट को जवाब दे रहा है आईरन डूम से तामीर इंटरसेप्टर मिजाइल लॉंच कर रहा है इसरेल इस सब के बीच में एक और बड़ी कबर इसरेल का गाजा पट्टी पर भीशन हमला दिखाइये जरह विज्वल्स इसराइली जेटс ने की जवर्दस बंबारी विज्वल्स के साथ हमाज के रॉकेट हमले के बाद इसरेल का बदला गाजा में पर इसरेली बंबारी में भारी थबाही सीधे आईए बड़ी खबर में आपको दिखा रहा हूँ और मैं बहुत शाप रियाक्शन लूँगा यहाँ पर बड़ी खबर है इसरेल का बदला सीरियल रॉकिट अटाक के गिलाप आदी रात को इसरेल की बंबारी यहाँ पर यह देखिया बाप इसरेल ने लेबनन से अटाक के लिए हमास को जिम्मदा ढ़राया है फिलस्तीनी मीडिया में का गया है कि हमास के एर डिफिन्स को अक्टिव कर दिया गया है सोशल मीडिया पर धमाके के कई विडियो शेर केज गए है इस सब के बीच में अगली बड़ी कबर सीधे आईए फिलस्तीनी ओपार इसरेली सेनिकों की गोली बारी ब्रेक करें इस कबर को दिखाईए जरा विज्वल्स विज्वल्स के साथ राउन इसरेली गोला बारी में एक फिलस्तीनी यूवर खायल हो गया है राउन की गई इसरेल की ओर से गोली बारी जवाब में हमास ने इसरेल के आगे में किया रॉकिट अटक राउल्टीनो ब्रेकिंग तीनो शॉट के साथ सीधे आईए शंक्रपसाद सर के पास शंक्रपसाद सर्चाप रियाक्शन सर् क्या लग रहा है आपको, what is the intent? ये एकदम से चीज़े भड़ा गई हैं और वो भी तब जब जब इस्रेल में इंटर्नल डिस्टरमेंस बहुत जादा है इंटर्नल डिस्टरमेंस बहुत जादा है इस्राइल is a very strong and a very powerful country वो जो चाहती है वो करेगी और वो छोड़ती है नहीं किसी को जस तरीके से आपने पिछले तीन दिन में देखा कि किस तरीके से उन्हें रिप्लाई किया है गाजा स्ट्रिप्स के अंदर किस तरीके से उन्हें लिबनॉन के अंदर अपने बं गिराएं तो लेट बी वेरी क्लियर चाहे उनके आप पोलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो या इस्टेबिलिटी नहो इस्राइल is one country which will not falter which will not hesitate to take action in its national interest अगर उसका interest है कि मैं लिबनॉन के अंदर घुसके हमास को destroy करूँ वो करेगा गाजा स्ट्रिप पर भी बंबारी करेगा अगर उसको ये लगा कि मुझे एरान के बार खिलाब भी कुछ करना है all internal problems will be all behind the head of the state they will be able to do what they want to do sir आप जो बता रहें you are quite right you are absolutely right लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा sir एक और information आ रहे है फिलिस्तिनी जिहादी कर रहे है 9K38 Igla का इस्तमाल दिखाई है जरा visuals फिलिस्तिनी जिहाद movement ने जारी क्या वीडियो ये देखे अब आप ambience अब करिए 4060 में रखे प्लीज portable air defense system है 9K38 Igla ये देखे किस तरीके से इसका इस्तमाल किया जा रहा है सब के बीच में एक और बड़ी खबर दक्षणी Lebanon से इस्रेल पर बड़ा हमला दिखाईए जरा visuals हमास ने इस्रेल पर 36 रॉकेट से क्या हमला 25 रॉकेट को इस्रेल के iron drone ने किया intercept इस्रेली जमीन पर गिरे कम से कम पांच रॉकेट 40-60 प्लीज ये बड़ी खबर है ये देखे जरावा विश्वल्स भी है इसके इस सब के बीच में एक और बड़ी खबर गाजा पट्टी पर इस्रेल की जबर्दस बंबारी लेबनन के बॉडर रिखो में भी इस्रेल का जबर्दस हमला दिखाईए ज़रा विश्वल्स बॉडर रिखो में उरान भरते नज़़ा आई इस्रेल के फाइटर जेट्स हमास के रॉकिट हमलों का इस्रेल ने दिया करारा जबाब इस लब के बीच में एक और बड़ी ख़बर सीधे चाइना का अगर बात करें प्ले आउन करिए इसको राहूल जरा ब्रैंडिंग वाल चेंज करिए बड़ा तेजी से मैं आगे बढ़ना हूँ यहाँ पर चाइना की बात करें चीन वर्सिस ताइवान और यहाँ पर फाइनल काउंटडाउन बड़ी ख़बर क्या है ब्रेक करें जंग की थैयारी में चीन की 72nd ग्रूप आर्मी विजुल्स के साथ कोस्टल अटाक क्या भ्यास में जुटा चीन का यह दस्ता दिखाइए जरा विजुल्स 40-60 प्लीज चीन की इस्टन थेटर कमांड का हिस्सा है 72nd ग्र लास्ट बेकिंग में आपको दिखाना हूं सीधा ही अगली बड़ी ख़बार ताइवान स्ट्रेट में आमने सामने चीन और ताइवान दिखाइए जरा विजुल्स के साथ राहूल ताइवान के पास समंदर में चीन ने शुरू की पाट्रोलिंग ताइवान ने दी जवा झाल